हाई, वेलकम टू ADF स्टूडियो आज हम डिस्कस करने वाले हैं बार एंड कैफे इंटिरियर डिजाइन के बारे में जो की डिजाइन किया गया है 11 फीट बै 23 फीट के एरिया में चलिए इसका complete interior walkthrough देख लेते हैं यहें इसका front है रंक पर इसमें complete tuffened glass मिल जाता है एंड right side में entry मिल जाती है entry करते ही left side में serving counter design किया गया है एंड right side में high stool sitting area design किया गया है यहें इसके serving and working area के counter का design है जैसे कि आप इसका complete view यहाँ पर देख सकते हैं इसके top पर marble finish मिल जाती है एंड इसके back side में working area design किया गया है यहें coffee machine area है जैसे कि आप इसके wall paneling का design यहाँ पर देख सकते हैं इसके back side में display and storage के लिए glass shelf design किये गये है एंड counter के lower portion पर storage design की गयी है इसके back side shelf display के अंदर lighting मिल जाती है इसको wooden theme में design किया गया है इसके left wall पर storage and shelf design किया गया है जैसे कि आप इसका design यहाँ पर देख सकते हैं यहें इसके ceiling का design है इसको curve shape में design किया गया है इसमें overall lighting के लिए panel light का use किया गया है यहें इसके back wall display है इसके lower portion पर storage design की गया है इसके back side में mirror मिल जाता है एंड इसके सामने shelf design किये गये है इस display को as a partition design किया गया है जैसे कि इसके right side में internal sitting area यहाँ पर देख सकते है इसके flooring में gray tiles flooring की गयी है तो आपको यह bar and cafe interior design कैसा लगा हमें comment करके जरूर बताईएगा और वीडियो को like channel को subscribe कर लीजेगा अगर आप भी अपने space के according cafe या restaurant का interior design कराना चाहते हैं तो हमें इस number पर contact कर सकते है thank you चलिए इसका top view देख लेते है अब है तो हमें ईबस्द्द्टL एद श एगा है पे है हमें झाल झाल